नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और अपने चैनल पर प्रॉपर तरीके से काम कर रहे होंगे। फाइनली गाइस, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं सब्सक्राइबर के बारे में कि आखिर हम किस तरीके से सब्सक्राइबर्स, जो जेन्युइन सब्सक्राइबर्स होते हैं, जो नया चैनल होता है, उस पर हम कैसे बढ़ा बढ़ा सकते हैं। तो फाइनली यहां पर आपकी जो स्टार्टिंग में गलती होती है वो चीजें मैं आपको बताऊंगा, और जो चीजें आपको नहीं करनी है, जो आप कर रहे हो अभी वो चीजें आपको नहीं करनी है। सब्सक्राइबर बढ़ाने का मेन तरीका क्या होता है वो मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से YouTube आपकी वीडियो को रीच में भेजेगा, इंप्रेशन भेजेगा, लोगों के सामने ब्राउज फीचर में जाएगी, कैसे जाएगी, आखिर कैसे ऑडियंस आपके वीडियो पे क्लिक करेगी। अब यहां पर गाइस मैं आपको बता देता हूं कि आपने नया चैनल बनाया, आपकी सबसे बड़ी गलती ये होती है गाइस कि जब आप चैनल बनाते हैं तो आप इधर उधर जो लिंक होती है अपने वीडियो की, या फिर जाके किसी के चैनल, बड़े चैनल के कमेंट में आप लिंक Share करते हैं, जाके आप वहां पर सोशल मीडिया में आप लिंक Share करते हैं, ग्रुप में Share करते हैं, काफी जगह आप लिंक Share करते हैं। लेकिन दरअसल में गाइस आप वहां पर एक गलती करते हैं, क्योंकि आप जब किसी को लिंक Share करते हैं तो वहां पर आप सीधा लिखते हैं please like and subscribe my channel. आप ये करते हैं, मेरे वीडियो को देखिए और मेरे वीडियो को लाइक करिए और SUBSCRIBE करिए, मेरे चैनल को सपोर्ट करिए। ये आपकी सबसे बड़ी मिस्टेक होती है गाइस। क्यों? अब मैंने ऐसा क्यों बोला? क्योंकि गाइस मैं आपके नजरिए से ही आप कैसा सोचते हैं, जो आप कर रहे हो ना, ये चीजें मैंने भी की है और ये चीजें मैं समझता हूं कि ये तो है कि हाँ स्टार्टिंग में जब आपका चैनल बनेगा तो आपको मेहनत तो करनी पड़ेगी, बिना मेहनत के कुछ नहीं होने वाला। ये बात समझ लेना कि जब आप चैनल बनाएं तो आपको लगन से मेहनत करनी है और आपको जुट जाना है कि नहीं, हमें अपने चैनल को अच्छे तरीके से अच्छी ऑडियंस तक पहुंचाना है, ऊपर ले जाना है, ये आपके दिमाग में होता है। अब आप वहां पर गलतियां क्या करते हैं, आप व्हाट्सएप वगैरह लिंक वगैरह Share करते हैं, वहां पर गाइस आप अपने फ्रेंडों के पास Share करते हैं, रिश्तेदार में, तो वहां पर एक प्रॉब्लम आती है, पता है। आप सिर्फ उन, आपका पर्पज होता है कि आपके वीडियो को लाइक करें, आपके चैनल को SUBSCRIBE करें, आपको उस वक्त सिर्फ सब्सक्राइबर चाहिए होते हैं। I know कि स्टार्टिंग में सिर्फ आपका आपका मतलब है कि भाई सब्सक्राइबर किसी भी तरीके से मिल जाए हमको, तो बस आप कहते हो भैया लाइक करो, Share करो एंड SUBSCRIBE करो, आपने ऐसा बोला, ठीक है। ठीक इसी प्रकार वो आपके वीडियो को लाइक तो कर देते हैं, चैनल भी SUBSCRIBE कर देते हैं, जो आपके घनिष्ठ होते हैं वो आपके चैनल को SUBSCRIBE कर देते हैं, लेकिन वो आपकी वीडियो को देखते नहीं, देखते नहीं हैं। ये मैं आपको बता रहा हूं, वो आपकी वीडियो को नहीं देखते हैं, क्योंकि आपने जबरदस्ती कहा भाई जाके मेरे चैनल को SUBSCRIBE कर दो, ये कर दो, वो कर दो, तो वो फिर आपकी वीडियो को देखेंगे नहीं, आपके चैनल को SUBSCRIBE तो कर देंगे, चलिए ठीक है सब्सक्राइबर भी मिल गए। अब जब आप दूसरा कोई वीडियो डालेंगे ना तो वो आपकी वीडियो को देखेगा ही नहीं। बात समझ रहे हो? वो आपकी वीडियो जब पहली वीडियो नहीं देखी उसने तो आपकी इस वीडियो को कैसे देखेगा? तो आपको यहां पर एक काम करना है, ये गलती जो है ना इसको आपको नहीं करनी।
आपको अपना वीडियो, जो भी आपके चैनल का वीडियो है, लाइक मान लीजिए आपने वीडियो बनाया, दो तीन चार वीडियो आपने बना लिया, अब वहां पर आपको ऐसी ऑडियंस तक पहुंचाना है उसे। आपको देखिए, आपको ये नहीं बोलना है कि लाइक करिए SUBSCRIBE करिए, आपको वहां पर ये फोकस करना है। देखिए मेहनत करनी पड़ेगी, मैं आपको बता दे रहा हूं। स्टार्टिंग में आपको ये नहीं कि आपने वीडियो डाल दिया और बैठे हैं ऐसे, अरे YouTube तो व्यूज ले आएगा ले आएगा, आ जाएंगे ऑटोमेटिक व्यूज आ जाएंगे। भाई ऐसे व्यूज नहीं आएंगे। स्टार्टिंग में आपको कुछ ना कुछ मेहनत तो करनी पड़ेगी, Share तो करना पड़ेगा। लेकिन Share अब ये तो नहीं ना है कि आपने ऐसे Share कर दिया और वो आपके वीडियो को सिर्फ लाइक एंड SUBSCRIBE कर रहे हैं और आपके वीडियो को देख नहीं रहे। इससे आपकी वीडियो की जो ऑडियंस रिटेंशन है, इंगेजमेंट, जो इंगेजमेंट होता है ये आपके चैनल का कम हो जाता है, वीडियो का कम हो जाता है, जिससे फिर YouTube आपकी उस वीडियो को बिल्कुल भी आगे इंप्रेशन नहीं भेजेगा किसी भी ऑडियंस तक। तो आपको अपना वीडियो राइट ऑडियंस तक पहुंचाना है, राइट ऑडियंस, जो सही ऑडियंस है, जैसे कि जो उसी टाइप की ऑडियंस है उन्हीं से आपको, या फिर अपने फ्रेंड पे भी आपको ये पूछना है, आपको मैसेज करना है, उनको पूछना है कि भाई मैंने वीडियो बनाया है, आप कहीं भी Share कर रहे हो, ग्रुप में Share कर रहे हो या फिर किसी फ्रेंड को Share कर रहे हो, आप उससे ये पूछिए कि भाई मेरा वीडियो देखो और मुझे कमियां बताओ कि मैंने ये वीडियो बनाई ही नहीं और इस वीडियो में क्या कमी लग रही है तुमको। दोस्तों अगर आप ये काम करना स्टार्ट कर देंगे ना, कमियां, देखिए अगर आप कमियों के बारे में पूछेंगे कि भाई मेरा वीडियो देखो और मुझे बताओ मैंने क्या कमी की है, तो इससे ऑडियंस जो भी है आपका दोस्त, मित्र, रिश्तेदार या फिर अदर फ्रेंड या फिर सोशल मीडिया में जितने भी हैं, वो आपके वीडियो को देखेंगे, वो आपके पूरा वीडियो वॉच करेंगे, आपकी कमियां ढूंढेंगे। अगर आप सीधा बोलोगे कि भैया लाइक कर दो, SUBSCRIBE कर दो, तो फिर वो आपकी वीडियो को सिर्फ लाइक SUBSCRIBE तो कर देंगे लेकिन आपकी वीडियो को देखेंगे नहीं। इससे एंगेजमेंट आपके वीडियो का कम हो जाएगा, फिर YouTube आपकी वीडियो को आगे नहीं फॉरवर्ड करेगा, रीच नहीं आगे आएगी, इंप्रेशन नहीं भेजेगा नई ऑडियंस तक। तो ये आपको काम नहीं करना है, आपको उन्हीं ऑडियंस तक भेजना है, उन्हीं को पकड़ना है, उनसे बोलना है कि मेरे वीडियो में कमी क्या है, मुझे कमी बताओ। क्योंकि स्टार्टिंग में ये गलतियां आप लोग करते हो, सिर्फ आप सब्सक्राइबर बढ़ाने के चक्कर में रहते हो, किसी तरीके से सब्सक्राइबर आ जाए। गाइज आपको सब्सक्राइबर नहीं, आपको व्यूज के पीछे भागना है। और व्यूज कैसे लाना है, वो सही ऑडियंस के पास आपका वीडियो जाना चाहिए। ये नहीं कि कोई भी हो, आप मान लीजिए न्यूज वाला है उसको आप टेक वाला भेजे दे रहे हो, भैया लो देख लो, तो कैसे देखेगा आपका वीडियो। तो सही ऑडियंस को आपको Share करना है, और ऐसे नहीं फर्जी में कोई भी ग्रुप में आपने Share कर दिया, आधा टाइम तो आप सिर्फ सब्सक्राइबर वॉच टाइम में लगा देते हो। गाइस आपको स्टार्टिंग में अपने जो वीडियोस हैं आपको YouTube को एनालाइज कराना है, YouTube को समझाना है कि नहीं मेरा वीडियो इस टाइप का है और इस टाइप की ऑडियंस तक जाना चाहिए, ताकि YouTube भी आपकी हेल्प कर सके। पता लगे आप बैठ गए ऐसे वीडियो डाल के कुछ कर ही नहीं रहे उसमें, तो ऐसे व्यूज तो नहीं आएगा, आपको उसको भेजना पड़ेगा। आपको अपने ही फोन से या फिर दूसरे के फोन से, दो तीन चार फोन से आपको उसको सर्च में करके अपना वो टाइटल वो सर्च करके आपको वो वीडियो देखना पड़ेगा और देखने के बाद फुल वॉच टाइम देना पड़ेगा, जिससे then जब आपका अच्छा खासा एंगेजमेंट आ जाएगा उस वीडियो में, then वो आगे वीडियो, वो YouTube आपके खुद वीडियो को आगे नई ऑडियंस तक दूसरे लोगों के रिकमेंडेशन में या फिर ब्राउज फीचर में डालेगा।
ठीक है, इससे क्या होगा कि अब देखिए पहले भी आपको अच्छा खासा एंगेजमेंट मिला, तभी वो आपके वीडियो के रीच को बढ़ाएगा। अब सब्सक्राइबर देखो, सब्सक्राइबर इसी से बढ़ेंगे। अब ये मत समझना क्योंकि सब्सक्राइबर्स ऐसे नहीं बढ़ते गाइस, आज कोई ऐसे सब्सक्राइब नहीं करता। आप जबरदस्ती किसी को करवा तो दोगे लेकिन वो आपकी वीडियो को नहीं देखेगा, तो क्या मतलब ऐसे सब्सक्राइबर का? क्योंकि अगर जो बेस स्टार्टिंग के सब्सक्राइबर्स होते हैं ना, यही हमारे चैनल को आगे बढ़ाने में काम आते हैं। मान लीजिए आपके 150 सब्सक्राइबर ऐसे हो गए जो आपने इधर उधर से ले लिया कैसे भी करके आपने, लेकिन अगर वो उन्होंने आपकी वीडियो नहीं देखी गाइस, तब क्या होगा? तब तो दिक्कत आएगी ना, दिक्कत आएगी कि नहीं आएगी? तो वही गलती आपको नहीं करनी, आपको राइट ऑडियंस तक अपनी वीडियो पहुंचानी है, उनके जाके उनको भेजना है और फुल आपको एंगेजमेंट लेना है। वो आप कैसे भी करके लेना है, लेकिन लेना है, लेना पड़ेगा आपको, तभी वीडियो YouTube आपकी वीडियोस को, जो आपके YouTube के वीडियो चैनल को आपको वो आगे इंप्रेशन बजाएगा, उसी टाइप के ऑडियंस के पास इंप्रेशन भेजेगा, जिससे आपका वहां पर टाइटल और थंबनेल अच्छा होगा तो लोग क्लिक करेंगे। अब जैसे क्लिक करेंगे फिर से वो इंक्रीज होगा, फिर से आगे फॉरवर्ड करेगा, नहीं भाई अच्छा एंगेजमेंट आ रहा है, वीडियो अच्छा है, देन फिर वो आगे रीच जाएगी, फिर लोग क्लिक करेंगे। इससे जिसको अच्छा लगेगा आपका कंटेंट वो आपको सब्सक्राइब भी करेगा। बात समझना, वो पहले ही पहली बार में सब्सक्राइब ना करे। देन इसके बाद क्या होगा, जब आप अपने चैनल पे दूसरा वीडियो डालोगी तो YouTube की एल्गो ऐसी है कि वो दूसरा वीडियो जो आपने रिसेंट वीडियो डाला है वो भी उसको रिकमेंड करेगा। बात समझ गए, वो भी उसको रिकमेंड करेगा और वो अगर वीडियो देखा, वो भी अगर पसंद आ गया तो वहां से सब्सक्राइब भी कर सकता है। अगर नहीं भी पसंद आया तो डोंट वरी, वो आपका वीडियो तो देखा उसने, ठीक है। अब फिर तीसरा वीडियो डालोगे तो ऐसे ऐसे वो आपकी वीडियो को जब तक वो आपकी वीडियो को इग्नोर नहीं करेगा तब तक YouTube उसको भेजता रहेगा रिकमेंडेशन, ठीक है। अब इसी तरीके से आपके चैनल की ग्रोथ होगी, क्योंकि राइट ऑडियंस तक आपके वीडियो सही ऑडियंस तक जा रही है, ना कि आप जबरदस्ती जो करते हो। सब्सक्राइबर गाइस ऐसे ही बढ़ते हैं, मैं आपको बता दूं। अब 100 में से व्यूज में आपके मान लीजिए 4-5 सब्सक्राइबर ही बढ़ेंगे, ये बात समझना अभी आप। अब स्टार्टिंग में मुझे पता है प्रॉब्लम आती है, लेकिन अगर आप ये स्टार्टिंग से ही ये चीजें फॉलो करोगे तो आपका चैनल राइट ऑडियंस तक जाएगा और YouTube को भी आपके जो इंप्रेशन है वीडियो के वो सही ऑडियंस तक पहुंचाने में हेल्प मिलेगी। अब आपने क्या किया, इधर उधर आपने किसी और को दिखा दिया। मान लीजिए यहां पर गलती क्या होती है कि वो न्यूज वाला है, उसको गाने सुनने में इंटरेस्ट है या फिर उसको ब्लॉगिंग देखने में इंटरेस्ट है। अब आप टैग वीडियो उसको Share कर रहे हो, तो वो क्या हुआ, रॉन्ग ऑडियंस तक पहुंच गई आपकी वीडियो। उसने आपके वीडियो को देखा थोड़ा बहुत, इसके बाद इग्नोर कर दिया उसने, क्योंकि जबरदस्ती आप किसी को दिखा नहीं सकते हो ना। जब तक आप कमियां बताओगे ना तो वो आपकी कमियां बताएगा, तो आपको पूरा वीडियो देखेगा तभी तो कमियां बताएगा। इससे आपको एंगेजमेंट मिलेगा, ऑडियंस रिटेंशन मिलेगा, जिससे YouTube को हेल्प मिलेगी आपकी वीडियो को आगे बढ़ाने में। सब्सक्राइबर ऐसे ही बढ़ते हैं गाइस। अगर आप ये काम दस, 10 दिन तक 15 दिन तक प्रॉपर तरीके से, देखो ये नहीं कि आपने एक ही वीडियो बनाया और उसी का इंतजार कर रहे हो, उसी को आप Share करो। भाई आपको राइट टू राइट डेली आपको एक एक नया नया कंटेंट देना पड़ेगा। जब तक आप नया कंटेंट नहीं देंगे तब तक YouTube आपके, अब देखो एक ही वीडियो का इंप्रेशन थोड़ी ना भेजेगा, ऐसे ही आप जब दूसरा वीडियो डालोगे उसका इंप्रेशन उन ऑडियंस तक पहुंचाएगा जिन्होंने पहले देखा है।
अब वहां पर आपका वीडियो अच्छा लगेगा तो वो फिर आपके वीडियो को फिर से देखेंगे, थंबनेल अच्छा होगा, अच्छा सा टाइटल अच्छा होगा तो देखेंगे, फिर वो वहां पर लाइक करेंगे, कमेंट भी कर सकते हैं और आपके चैनल को अगर अच्छा लगेगा तो SUBSCRIBE भी कर सकते हैं। ऐसे ही आपकी वीडियो की, ऐसे ही जब आप 10-15 वीडियो डाल देंगे तो आपकी एक वीडियो होगी जो अच्छी परफॉर्म कर रही होगी, टॉप वन पे होगी, या तो उसका अच्छा ऑडियंस रिटेंशन होगा, क्लिक थ्रू रेट भी अच्छा होगा, तो उससे क्या होगा कि YouTube के एक हेल्प मिलेगी, वो आपको उसी वीडियो को बूस्ट करने की कोशिश करेगा, उसी वीडियो का इंप्रेशन आगे इनकी बढ़ाने की कोशिश। अब देखिए स्टार्टिंग में अगर आप ये गलतियां कर दोगे ना, इधर उधर आपने Share कर दिया, गलत ऑडियंस तक वीडियो पहुंच गया और उनका इंटरेस्ट नहीं उस चीज में, तो भाई उन्होंने क्लिक किया, देखा और पांच सेकंड देखा, अरे क्या है यार हटाओ, इसमें तो मेरा इंटरेस्ट ही नहीं, तो इससे आपकी रीच डाउन होगी, इंप्रेशन वीडियो आपका आगे नहीं बढ़ पाएगा। तो यही चीज मैं आपको समझा रहा हूं। तो ये काम आपको स्टार्टिंग में करना है जो मैंने आपको बताया है, और जो पहले बताया वो काम नहीं करना है, आपको सही ऑडियंस तक आपको अपनी वीडियो पहुंचानी है। सब्सक्राइबर गाइस सिर्फ व्यूज के मिलते हैं, बात समझ। आप वीडियो में कितना भी मत बोलो कि आप मेरे चैनल को SUBSCRIBE करिए, आप स्टार्टिंग में अपने वीडियो में बोलिए ही मत कि मेरे चैनल को SUBSCRIBE करिए, ये करिए। आपकी गलती होती है, सबसे पहले आपका फोकस होता है बस वीडियो स्टार्ट हुआ, SUBSCRIBE करिए, लाइक करिए, Share करिए। भाई आपने पंद्रह, दस पंद्रह मिनट तो सेकंड तो आपने इसी पे वेस्ट कर दिया। भाई ऑडियंस अब आपकी बदल चुकी है, अब आप जबरदस्ती उनको कहोगे भैया SUBSCRIBE करो SUBSCRIBE करो, तो भाई वो SUBSCRIBE नहीं करेंगे, तो वो वीडियो आपको छोड़ के चले जाएंगे। भाई ये तो सिर्फ SUBSCRIBE करवा रहा है, स्टार्टिंग से ही वही पहले दे रहा है। तो आपको वो काम नहीं करना है, आपको ये चीजें, आपको अपने कंटेंट पे फोकस करना है। आपको ये नहीं, जब आपको आपका वीडियो इतना आप, आप अच्छा बना लोगे ना, अच्छी नॉलेज दे दोगे, तो भाई वो आपके चैनल को ऑटोमेटिक SUBSCRIBE कर लेगा भाई। और जिस टाइप का वीडियो स्टार्टिंग से बना रहे हो उसी टाइप का बनाते रहना, उसको छोड़ना नहीं है, उसी टाइप का कंटेंट बनाते रहना। गाइस सब्सक्राइबर ऐसे ही बढ़ते हैं, अगर आप ये काम अच्छे से करोगे ना तो सब्सक्राइबर यार कुछ चीजें नहीं होती, व्यूज ऑटोमेटिक बढ़ते हैं ऐसे ही करके, और सब्सक्राइबर उसी के भी आप में आते हैं, वॉच टाइम भी ऑटोमेटिक आपका बढ़ेगा, व्यूज आएंगे तो वॉच टाइम ऑटोमेटिक बढ़ता है। ये यार गाइस वही ऐसे ही काम करता है, स्टार्टिंग में थोड़ा सा आपको काम करना पड़ेगा गाइस। फाइनली मैंने आपको जो चीजें बतानी चाहिए, मैं चाहता हूं कि आप अपनी जो वीडियोस हैं उनको Share करके आप अपनी कमियां निकालिए, ना कि आप स्टार्टिंग में आप ये बोलिए कि SUBSCRIBE करिए, लाइक करिए। आप सबसे पहले लाइक और SUBSCRIBE में ज्यादा ध्यान देते हैं, आपको अपनी कमियां निकालनी है, वो वीडियो देखेगा, आपकी अच्छे खासा एंगेजमेंट देगा, देन आपकी रीच बढ़ेगी, उसी टाइप के ऑडियंस तक YouTube भेजेगा। अब अगर आपने अपनी वीडियो कभी दूसरे ऑडियंस तक, एजुकेशनल वाले को भेज दिया, इसको भेज दिया, मोटिवेशनल को भेज दिया, गेमिंग को भेज दिया, तो इसमें आपकी ऑडियंस मिक्स हो गई। अब YouTube डिसाइड नहीं कर पाएगा कि आपकी वीडियो के इंप्रेशन किस टाइप के ऑडियंस को भेजना चाहिए। सिंपल सी बात है भाई, मैं कह रहा हूं मेरा वीडियो YouTube से Related है, अगर मैं इसी वीडियो को मैं न्यूज वाले देखने वालों को या फिर मोबाइल ऐप चलाने वालों को या फिर जिम करने वालों को, जिम देखने वालों को, वीडियोस जो देखते हैं ब्लॉगिंग, उनको अगर मैं अपने वीडियो Share करूंगा तो भाई मेरे में काफी सारी ऑडियंस पे चला गया ना वीडियो। अब YouTube के एल्गो डिसाइड ही नहीं कर पाएगी कि आपका चैनल या फिर आपका ये वीडियो किस टाइप की ऑडियंस को मैं प्रेफर करूं, कहां पर रीच भेजूं, वो डाउट में आ जाएगा। मतलब वो जो एल्गो है उसमें कंफ्यूजन क्रिएट हो जाएगा आपके चैनल पे की वीडियोस में। Then फिर आपकी रीच बढ़ेगी ही नहीं, वो ऐसे ही वैसे का वैसे रहेगी, 100, 150, 50, 900, 1000 जितनी भी जाती उतनी ही रहेगी, व्यूज भी नहीं आएंगे। तो ये बेसिक चीजें मैं आपको बताया हूं, इस पर फोकस करना। उम्मीद करता हूं कि आपको आज की वीडियो काफी अच्छी लगी होगी। और गाइस व्यूज आएंगे, सब्सक्राइबर ऑटोमेटिक बढ़ते हैं। और जो मैंने आपको बताया इसी वे में स्टार्टिंग से काम करना आप, ठीक है।